पास करके मोहे डिग्री दिखाओ जी मोहे डिग्री।
पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री होगा, कोई भी आके उनको बेवकूफ बना दे।
केजरीवाल जी ने एक बयान दिया भोपाल में, कहा कि modi जी अनपढ़ हैं, क्या मानते हो आप? क्योंकि आप भी शिक्षा की फील्ड से जुड़े हुए हैं।
देखिए, modi जी के लिए जिस तरह का वो बयानबाजी पिछले कुछ दिनों से कर रहे हैं,
वाह क्या सीन है।
चाहे दिल्ली विधानसभा में हो, चाहे वो अपने <clears throat> मतलब राजनीतिक कार्यक्रम में हो, ये बहुत शर्मसार है। लेकिन आप केजरीवाल जी से पूछिए कि आप तो इतने पढ़े लिखे हो और जिस तरह की भाषा का उपयोग कर रहे हो, क्या पढ़े लिखे व्यक्ति की भाषा ऐसी होती है?
प्रधानमंत्री पढ़े लिखे होने चाहिए। कम पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री होगा, कोई भी आके उनको बेवकूफ बना दे।
बड़ी शर्म की बात है कि एक पढ़ा लिखा व्यक्ति जिस तरह से बात करते हैं, जिस एक सभ्यता के तहत बात करनी चाहिए, वो आपने सारी सीमाएं को तोड़ दिया है। और modi जी देश के प्रधानमंत्री है, आप modi जी पे अटैक नहीं कर रहे, modi जी का अपमान नहीं कर रहे, आप इस देश की करोड़ों करोड़ों जनता का अपमान कर रहे हैं जिन्होंने modi जी को प्रधानमंत्री बनाया।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
किसी को गाली गलौज करके, किसी को मतलब इस तरह की भाषा का उपयोग करके, ये कोई मतलब आप जनता में क्या संदेश जा रहा है आपका?
कम पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री होगा, कोई भी आके उनको बेवकूफ बना दे।
की भी सीमा होती है।
आज आपकी बौखलाहट है, आपकी चोरियां पकड़ी गई, आपके लोग जेलों में हैं, बहुत से लोग जेलों में जाने वाले हैं। आपके हर दिल्ली में आज हर डिपार्टमेंट में भ्रष्टाचार है।
कल को अगर कोई हमारा मंत्री चोरी करेगा, ये मेरे कोई सगे नहीं लगते, इनको जेल जाना पड़ेगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
सीबी सीबीआई और ईडी modi जी के इशारे पे काम करती है, तो आपने जो लिकर पॉलिसी, जो शराब पॉलिसी वापस क्यों ली? आपने वो शराब में जो ढाई परसेंट का जो पहले दुकानदारों को जो कमीशन मिलता था, वो आपने बारह परसेंट क्यों किया? जहाँ पहले पच्चीस साल थी उम्र पीने की दिल्ली में, आपने इक्कीस क्यों की? आपने ग्यारह बजे से जो रात्रि का ग्यारह बजे का समय वो बढ़ाकर आपने सवेरे का आपने तीन बजे क्यों किया? ये सब चीज़ें हैं जो बहुत सारे सवाल हैं जिनका arvind kejariwal जी का कोई जवाब नहीं है। केवल इन सब चीज़ों को छुपाना
विधानसभा में भी आवाज़ उठने लगी, modi और अडानी जी का रिश्ता क्या है?
कोई हमारा विधायक चोरी करेगा, कोई हमारा सगा नहीं लगता, उनको जेल जाना पड़ेगा।
ना।
विधानसभा में भी आवाज़ उठने लगी, modi और अडानी जी का रिश्ता क्या है?
मैंने कहा ना कि देखिए, अगर ये इस तरह के वो गाली गलौच नहीं करेंगे तो आज देश देश की जनता उनसे पूछ रही है कि हमें कुछ नहीं चाहिए। आप ये बताइए कि शराब घोटाले में कितना पैसा आपने लिया, कितने की दलाली आपने लोगों ने खाई, गली गली में शराब की दुकानें क्यों खोल दी, युवाओं के हाथ में आपने कहा था कि उनको शिक्षा देंगे, उनको उनको हम नौकरियां देंगे, ना नौकरी दी आपने ना शिक्षा दी, लेकिन शराब की बोतल उनके हाथ में पकड़ा दी।
के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे होने चाहिए।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी की तो जो नई शिक्षा नीति वो भारतीय जनता पार्टी और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री modi जी के नेतृत्व में है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
भाजपा ये कह रही है कि आप शराब नीति पे बोल तो अपना स्टैंड अपना क्लियर करिए। आप शराब नीति पे इतना टाइम हो गया आपने, आपका एक उप मुख्यमंत्री शराब मंत्री जेल में चला गया, आज तक आप शराब के सब के मामले में सफाई देने को तैयार नहीं है।
आपने दो ढाई परसेंट से तीन परसेंट क्यों किया? आपने सुप्रीम कोर्ट की जो गाइडलाइन है कि किसी भी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, किसी भी स्कूल के सौ मीटर के दायरे में कोई शराब की दुकान नहीं खोली, आपने सुप्रीम कोर्ट की धज्जियाँ उड़ा दी और आपने स्कूलों के साथ में, आपने मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्चों के साथ में आपने शराब की दुकानें खोली, क्यों खोली आपने?
और मनीष, कल को अगर मैं चोरी करूंगा तो मैं भी तुम्हारा सगा नहीं लगता, मेरे को भी जेल जाना पड़ेगा।
याद होगा आपको कि ये वही केजरीवाल है, जब तक शीला जी जीवित थी तो कहता हूँ मैं जेल भेजूंगा, जेल भेजूंगा, जेल भेजूंगा। शीला जी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन लोग तुलना करते हैं दिल्ली में विकास की, तो शीला जी ने पंद्रह साल दिल्ली में राज किया, लेकिन उनके कार्यकाल खत्म होने के बाद आठ साल हो गए, आज कुछ भी नहीं बना, ना रोडें बने, ना हाईवे बने, ना स्कूल बने, ना अस्पताल बने। दिल्ली दुनिया का सबसे पॉल्यूटेड शहर हो गया। जमुना एक गंदे नाले के रूप में बन गई है। दिल्ली में चोरियां डकैतें बढ़ गई है, बेरोजगारी बढ़ गई है। दिल्ली में गली गली में शराब की दुकानें खुली, जल बोर्ड का घोटाला हो गया, डी डी सी बस का घोटाला हो गया, सी सी टी वी के घोटाले हो गए, घोटालों पे घोटाला, घोटालों पे घोटाला arvind kejariwal जी और उनकी पार्टी कर रही है। केवल जनता का इन्होंने देखे, अन्ना हजारे जी को इन्होंने छल किया, उनका धोखा
मुझे ये सुनकर बड़ा दुख हुआ।
किया, शांति भूषण जी के साथ धोखा किया इन्होंने, किरण बेदी से लेके कुमार विश्वास से लेके योगेंद्र यादव जी से लेकर के किस किस को नहीं छला, किस किस को नहीं चीट किया arvind kejariwal ने।
सर, कट्टर ईमानदारी की बात हो रही थी, वो दिख नहीं रही।
रविशंकर जी, मैं कहता हूँ कि वो वो व्यक्ति दुनिया का सबसे धूर्त व्यक्ति है। कहता था कि बच्चों की कसम गाड़ी नहीं लूँगा, ले ली गाड़ी। माँ बाप की कसम मकान नहीं लूँगा, ले लिया। पैंतीस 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 ए सी लगे हुए हैं, दस करोड़ की लागत से स्विमिंग पूल बन गया। शराब पॉलिसी अपने घर में पास कराते हैं। पहला मुख्यमंत्री है जिसके पास कोई विभाग नहीं है। ये तो मौज मस्ती का मुख्यमंत्री है।
मुझे ये सुनकर बड़ा दुख हुआ।
पंजाब हमारा देश, हमारे देश का मतलब बॉर्डर वाला एरिया है, वहाँ तो ज़्यादा सुरक्षित होता है, उस प्रदेश में ज़्यादा। लेकिन arvind kejariwal जी को कोई है ही नहीं। उनके वहाँ वो जो बेवड़े मुख्यमंत्री है भगवत मान, वो पता ही नहीं कानून पता ना दिन पता ना रात पता, बस ठीक है।
डेवलपमेंट हो गया पंजाब में।
हाँ, डेवलपमेंट तो हो गया और क्या, बिल्कुल हो गया। अब देखो ना किस तरह खालिस्तान के जिस तरह से चल रहा है, खालिस्तान में रोज़ मतलब झगड़े, प्रदर्शन, मतलब कानून व्यवस्था पे जो अटैक रोज़ वहाँ पुलिस पर अटैक हो रहे हैं, तो यही डेवलपमेंट है केजरीवाल। ये तो इनके समझौता हुआ था कनाडा से।
मुझे ये सुनकर बड़ा दुख हुआ।
इनको ना देश प्रेम से कोई लेना, ना इस देश से कुछ लेना। इनको है कि भाई मौका मिल गया है, लूट सको तो लूटो, है ना। ये एक दिन arvind kejariwal इस देश से भागेगा, ध्यान रखिएगा।
अरे कहना क्या चाहते?
तो फिर हम तो विश्वास करते नहीं, वो तो पलटू राम है, पता नहीं कब भी कहाँ पलट जाए। कभी कुछ बोलते हैं, कोई है कि याद है आपको अरविंद अरुण जेटली से माफ़ी मांगी थी, है ना, नितिन गडकरी से माफ़ी मांगी थी, तो ये तो कुछ भी बोल सकता है।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, जो भी बोल सकते हैं सब झूठ बोलो, जहां भी बोल सकते हैं झूठ बोलो, जितनी बार बोल सकते हैं झूठ बोलो, किसी भी विषय पर बोलो तो सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलो।
एक ही काम, झूठ बोलो, झूठ बोलो, झूठ बोलो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, हर जगह पे बोलो और जोर जोर से।
अपने राजनीतिक लाभ के लिए, अपने स्वार्थ के लिए शिक्षा इनके पास है एक नया स्कूल नहीं बनाया, स्वास्थ्य इनके पास एक नया अस्पताल नहीं बनाया, पी डब्ल्यू डी इनके पास एक नया पुल नहीं बनाया। शराब था, शराब पे पाबंदी लगानी थी, इन्होंने गली गली में शराब की दुकानें खोल दी। पहले दो सौ चालीस शराब की दुकानें थी, आठ सौ चालीस कर दी। जहाँ पहले दिल्ली लाल किला, कुतुब मीनार है ना, हिस्टोरिकल प्लेस के नाम से दिल्ली जानी जाती थी, देश की राजधानी थी, दिल्ली शराब की नगरी के नाम पे जानी गई।
कल को अगर manishsisodia चोरी करेंगे तो manishsisodia kejariwal का कुछ नहीं लगता, उसको जेल जाना पड़ेगा।
दिल्ली एन सी आर से जुड़े हुए दिल्ली के आसपास जितने जितने राज्य हैं वो लोग आते थे गाड़ियों में एक एक साथ दो दो तीन तीन चार चार पेटियाँ ले आते थे। तो ये दिल्ली की पहचान arvind kejariwal
अरे जरा बारी बारी से आने दो।
आज modi जी के साथ है, modi जी के काम के साथ है, modi जी की ईमानदारी के साथ है, उनके व्यक्तित्व के साथ में है।
को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ा।
झूठ बोलना तो कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन देश की जनता आज modi जी के साथ है। अभी इन्होंने जगह जगह पोस्टर चिपकाया कि modi हटाओ देश बचाओ, modi हटाओ देश बचाओ। अरे वही modi जी है जिन्होंने पाँच सौ साल पुराना राम मंदिर का विवाद था वो सुलझा। कश्मीर में हम सब कभी कल्पना नहीं कर सके कश्मीर में पैंतीस या तीन सौ सत्तर हटेगी, लेकिन आज हट के आज कश्मीर का विकास हो रहा है।
तो सर, इस तरह की जो पोस्टर लगाई जा रही है ये कहीं ना कहीं एक ओछी राजनीति देख रहे हो, कैसे क्या मानते हो?
नहीं देखिए, arvind kejariwal जैसा व्यक्ति से क्या आप उम्मीद कर सकते हैं? जो व्यक्ति कुछ भी बोल सकता है, कभी भी पलट सकता है,
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है?
कट्टर बेईमान है, इनका चाल चरित्र चेहरे में कुछ नहीं है।
क्या लगता है modi जी की छवि को खराब करने में लगी?
modi जी की छवि देखिए, modi जी की छवि देश की जनता उनको प्यार करती है, उनको सम्मान करती है, उन पर विश्वास करती है। देश की जनता चाहती है कि modi जी इस देश को संवारे और अगले बीस पच्चीस साल तक modi जी कुछ नहीं, वो देश का नेतृत्व करेंगे। भारतीय जनता पार्टी को जनता ने मौका दिया है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता देश की जनता का सेवा करेंगे।
उनका आभारी हूं।
तो जिस तरह से डॉक्टर बछेती जी ने कहा कि दो हज़ार चौबीस में modi जी पुनः बहुत बढ़ चढ़ के बहुमत से जीतेंगे और फिर से भाजपा की सरकार देश में बनेगी। धन्यवाद।